हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग activity 4.5 को परफॉर्म करेंगे। ये एक्टिविटी हमें Oxidation Of Alcohols को समझने में हेल्प करती है। अल्कोहल्स जो होता है कार्बनिक कंपाउंड होता है, जैसे कि, अ, ethanol, propanol, butanol, ये सारे हमारे अल्कोहल की कैटेगरी में आते हैं। तो हमने क्या कर रखा है, इन दोनों टेस्ट ट्यूब में ethanol ले रखा है। तो इन दोनों टेस्ट ट्यूब में आपको एक कलरलेस लिक्विड दिखेगा और ये कलरलेस लिक्विड और कोई नहीं है बल्कि ये ethanol है, राइट, इसको एक्टिविटी को करने के लिए। और यहाँ पे मैंने देखो, यहाँ पे आपको पिंक वॉयलेट कलर का एक आपको सब्सटेंस मिलेगा, सॉल्यूशन मिलेगा। ये जो है बेसिकली हमारा alkaline potassium permangnate है, alkaline potassium permangnate है। आप यहाँ पे एसिडिफाइड potassium dichromate का भी यूज कर सकते हो, राइट। अब देखो ये मेरे पास अल्कोहल है, राइट, ethanol. अब इसमें मैं क्या करता हूँ, 5 ड्रॉप इसका ऐड करता हूँ potassium permangnate का। तो आप देखोगे तो इसका कलर चेंज हो गया पिंक जैसा। तो वाजिब सी बात है, अगर कोई कलरलेस लिक्विड में, कलरलेस लिक्विड में अगर कोई कलर कंपोनेंट डालते हो तो उसका कलर चेंज होगा, इसमें तो ये ऑब्वियस है, इसको समझना। अब दूसरा को मैं क्या करता हूं, इसको, इस अल्कोहल को मैं थोड़ा सा गर्म करके उसमें हम alkaline potassium permangnate ऐड करते हैं। तो इसको करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो इसको मैं थोड़ा सा गर्म कर देता हूँ, हीट कर देता हूँ। और कभी भी अल्कोहल को गर्म करते हैं तो हम लोग वाटर बाथ का यूज करते हैं, डायरेक्टली गर्म नहीं करते हैं क्योंकि ये फ्लेमेबल होता है और आग पकड़ सकता है। तो इसको मैं गर्म कर लेता हूँ थोड़ा सा। ओके, तो इस अल्कोहल को हमने थोड़ा सा गर्म कर लिया है। अब इसमें मैं फिर 5 ड्रॉप ऑफ potassium permangnate को डालता हूँ और देखते हैं क्या होता है। ओके, तो मैंने इसको 1 मिनट तक छोड़ दिया था, राइट। अब यहाँ पर अगर इसको कलर को देखो तो ये जो है कलरलेस हो गया बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे इनिशियली जो अल्कोहल, ठंडा अल्कोहल था, उसमें मैंने alkaline potassium permangnate डाला है तो उसकी तो कलर पिंक दिख रही है, लेकिन ये कलरलेस हो गया। तो क्वेश्चन यही उठता है, मेन क्वेश्चन यही है कि ये कलरलेस क्यों हो गया। ये कलरलेस इसलिए हो जा रहा है क्योंकि इसमें एक नया सब्सटेंस बन रहा है, that is ethanoic acid बन जा रहा है, acetic acid जिसको कहते हैं, एथेनोइक एसिड वो बन जा रहा है। एथेनोइक एसिड या acetic acid वो भी कलरलेस होता है। तो पहले से कलरलेस था और दूसरा एक सब्सटेंस बन रहा है वो भी कलरलेस, तो इसलिए जो है इसका कलरलेस हो जा रहा है। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालते हैं potassium permangnate को और देखते हैं क्या होता है।
तो 5 ड्रॉप्स मैंने और डाल दिया और इसके बाद मैं थोड़ा सा फिर से हीट करता हूं, देखता हूं कलर वैनिश होता है क्या। सो ये 10 ड्रॉप का सीन है। 10 ड्रॉप के सीन में देखोगे तो थोड़ी सी तो कलर दिख रही है। <clears throat> वो फाइव ड्रॉप का सीन है, 5 ही ड्रॉप उसमें डाला है, लेकिन इसमें 10 ड्रॉप डाल देने के बाद भी जो इसका देखोगे तो उससे कम ही कलर है। और ज़्यादा डाल देते हैं इसमें, 5 ड्रॉप और डाल देते हैं, तो यहाँ पर देखोगे तो ये कलर ऐड होते जा रहा है, उसका कलर आते जा रहा है, उसके जैसा कलर जैसे ही हम लोग और डालते जा रहे हैं। अगर हम लोग एक्स्ट्रा डाल रहे हैं तो देख लेना कि कलर ये जो है परसिस्ट कर रहा है, यानी कलर वही बना रह रहा है। ये क्यों हो रहा है इसको समझ लेते हैं। तो देखो हमारे पास एक खास अमाउंट ऑफ ethanol था, राइट, और ethanol जो है उसमें जैसे ही हम लोग alkaline potassium permangnate डालते हैं तो उसका जो potassium permangnate में से जो ऑक्सीजन होता है उसको कंज्यूम करके ये एथेनोइक एसिड बना देता है। जब तक कंज्यूम करते रहता है, जब तक कंज्यूम करते रहता है, एथेनोइक एसिड बनाते रहता है, तो इसका कलर डिसअपियर हो जाता है। लेकिन एक वक्त ऐसा होता है कि इसकी जो अमाउंट है, इसकी जो कैपेसिटी है जितनी कंज्यूम करने की ऑक्सीजन को, ये कंज्यूम कर चुका है, अब इससे ज्यादा इसकी ताकत नहीं है कंज्यूम करने की। तो हम लोग कलर अब डालते हैं तो ये कलर बना रहता है, ये कलर जो है अब डिसअपियर नहीं होता है, क्योंकि हमारा जितने भी अल्कोहल थे पहले वो सब समाप्त हो चुके हैं और उनकी कैपेसिटी भी खत्म हो चुकी है अब ऑक्सीजन को ग्रहण करने की। ओके, अब हम लोग इस रिएक्शन को समझ लेते हैं। तो बेसिकली हमारे पास शुरुआत में इनिशियली ethanol था, हम लोगों ने उसको ट्रीट किया अल्कलाइन KMnO4 और हीट उसमें ऐड किया, राइट। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, alkaline KMnO4 pink colour का होता है, वायलेट कलर का होता है, ये ब्रेकडाउन हो जा रहा है, तो इसका कलर भी गायब हो जा रहा है, ब्रेकडाउन हो रहा है, और ऑक्सीजन जो है इसका इसका ऑक्सीजन जो है हमें इसमें ऐड कर देना है ethanol में, और ये फाइनली अंदर बहुत सारी हलचल हो रही है और हमारे पास acetic acid मिल रही है, यानी KMnO4 जो है ब्रेकडाउन हो जा रहा है और उसका कलर कंपोनेंट भी खत्म हो जा रहा है ऑक्सीजन को प्रोवाइड करने के दौरान, और ये ऑक्सीजन इसमें ऐड हो रहा है। तो यहाँ पर देखोगे तो एक ऑक्सीजन है ethanol में और यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, राइट। ये आपको समझ में है, ये भी कलरलेस, ये भी कलरलेस, तो हमारा कलर गायब हो जा रहा है, इसका कोई कलर होता नहीं है acetic acid का या एथेनोइक एसिड का, तो ये कलर वैनिश हो जा रहा है। तो ये हमारा ऑक्सीजन का ऐड हो रहा है ना, इसलिए हम लोग इसका नाम देंगे कि ये oxidation रिएक्शन है हमारा, क्योंकि KMnO4 जो है ऑक्सीजन ऐड कर रहा है इसमें, तो इसको हम लोग स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी बोलते हैं KMnO4 को, क्योंकि ऑक्सीजन ये ऐड कर सकता है, क्षमता रखता है, राइट। अब एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, why does colour persist when extra excess KMnO4 is added. तो ज्यादा KMnO4 जब ऐड कर देते हैं पोटेशियम परमैंगनेट, तो होता क्या है, ethanol की एक खास अमाउंट होती है, ये जितनी इसको ब्रेकडाउन करना, करना है ब्रेकडाउन हो गया। अब जो है KMnO4 ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है, KMnO4 वैसे का वैसे ही रह जा रहा है, यानी जैसा था वो ऑक्सीजन वो टूट नहीं रहा है, ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है, उसको ऑक्सीजन भी नहीं दे रहा है, तो उसके कलर कंपोनेंट भी गायब नहीं हो रहे हैं, यानी KMnO4 उसमें बच जा रहे हैं ज्यादा। अल्कोहल जो है सारा का सारा खत्म हो गया acetic acid बनाने में, जो हमारे मिक्सचर में थे, जो हमारे इनिशियली टेस्ट ट्यूब में थे। तो यही कारण है कि अगर एक्स्ट्रा ऐड करोगे तो KMnO4 बच जा रहा है कि सारे के सारे ethanol तो कन्वर्ट हो गए हैं।